आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ झटपट बनने वाली rasmalai की रेसिपी। आपको rasmalai बहुत पसंद होगी, तो आज हम इसको बहुत ही सरल तरीके से, बहुत ही कम समय में, कम दूध में बनाने वाले हैं। आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आएगा, वीडियो पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, ये स्पेशल rasmalai बनाना हम सीख लेते हैं।
Hi friends, welcome back to Raksha ki Rasoi. आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बहुत बढ़िया रेसिपी। उम्मीद है आपको आज की रेसिपी बहुत पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो।
rasmalai बनाने के लिए हम लेंगे एक पैन या कढ़ाई और इसमें हम डालेंगे 2 कप दूध। बस इतने ही दूध की हमें ज़रूरत पड़ेगी। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा केसर। तो केसर को मैंने दूध में रख दिया था भिगो करके ताकि इसका कलर काफ़ी अच्छा आ जाए। आपके पास अगर केसर नहीं है तो आप क्या करिए, इसमें चुटकी भर हल्दी डाल दीजिए, टेस्ट भी नहीं आएगा क्योंकि हल्दी तो वैसे भी बहुत फ़ायदेमंद होती है, तो आप उससे भी बढ़िया कलर ला सकते हैं। और थोड़ी सा हम इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर ताकि इसका जो फ्लेवर है बहुत बढ़िया आए। तो चलिए फटाफट से अब हम दूध में उबाल आने देते हैं। तो लीजिए, दूध में उबाल आ गई है, दूध काफ़ी अच्छे से गर्म हो गया है और आप कलर भी देख सकते हैं, केसर का कलर काफ़ी अच्छा दूध में आ गया है। अब यहाँ पर हम डालेंगे milk powder. तो यहाँ पर हमें ज़्यादा milk powder की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमने 1 कप milk powder लिया है और थोड़ा-थोड़ा सा हम milk powder इसमें ऐड करते जाएंगे। इकट्ठा बिल्कुल मत करिएगा वरना इसमें गुठलियाँ पड़ जाती हैं, फिर काफ़ी मुश्किल हो जाती है इनको सही करने में। तो हम थोड़ा-थोड़ा सा milk powder मिक्स करते जाएंगे, उसको स्पैटुला से या किसी विस्कर से मिलाते जाएंगे। यहाँ पर मैं जो milk powder यूज़ कर रही हूँ इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप लोगों के अधिकतर क्वेश्चन आते हैं कि रक्षा आप कौन सी ब्रांड का milk powder यूज़ करते हो, तो मैं जो भी कर रही हूँ लिंक दे दूँगी। अगर आपके पास फार्मूला वाला milk powder है जो बच्चों को पिलाते हैं, आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं, फार्मूला वाला milk powder बच जाता है तो उसको फेंक देते हैं। आप बिल्कुल मत फेंकिए, किसी भी रेसिपी में यूज़ करिए, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो 1 कप में मैंने एक चौथाई कप milk powder बचा लिया है क्योंकि इतना ही परफेक्ट है। आप दूध में देख सकते हैं बढ़िया गाढ़ा बना गया और देखने में ही दूध आपको दिखने लगेगा कि काफ़ी गाढ़ा हो गया है, इसलिए हमने यहाँ पर कुछ पाउडर बचा लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें बिल्कुल थोड़ी सी हम चीनी डालेंगे। मैंने लगभग 2 टीस्पून यानी कि 2 छोटी चम्मच के करीब चीनी डाली है क्योंकि milk powder जो होता है ना वो ऑलरेडी मीठा होता है। तो आप ये चेक कर सकते हैं, किसी किसी ब्रांड का milk powder थोड़ा कम मीठा होता है, तो अपने हिसाब से थोड़ा एडजस्ट कर लीजिएगा। और अब हम क्या करेंगे, दूध को हम सिर्फ 2 मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। इतने में ही जो थिकनेस आनी चाहिए वो आ जाती है क्योंकि milk powder की वजह से काफ़ी जल्दी दूध जो है गाढ़ा होना शुरू हो जाता है। तो आप एक काम और करते जाइएगा, स्पैटुला से साइड्स में जो दूध लग जाता है इसको हटाते जाइएगा क्योंकि milk powder एक मावा का काम करता है ना, तो वो साइड में थोड़ा सा चिपक जाता है, तो उसको हटाते जाइए। और आप देख सकते हैं 2 मिनट बाद दूध जो है इतना गाढ़ा हो गया है। बस इतना ही करिएगा क्योंकि जब ये ठंडा होता है ना तो ये बहुत गाढ़ा हो जाता है, इसलिए अभी आपको बहुत गाढ़ा नहीं करना है। जैसे ही आपको लगने लगे आप स्पून से इस तरह से दूध को निकाल करके देखिए, एक कोटिंग सी बनने लगे, अलग ही दिखने लगता है कि दूध गाढ़ा हो गया है।
और अब हमने दूध को नॉर्मल टेम्परेचर पर आने दिया और जैसे ही नॉर्मल टेम्परेचर पर आया तो काफ़ी गाढ़ा हो गया पहले से भी ज़्यादा। तो हम क्या करेंगे, इसको हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और अब हम इसको एक घंटे के लिए फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे, क्योंकि जो rasmalai होती है ना, बढ़िया ठंडी ठंडी खाने में ही मज़ा आता है। तो इसको हम फ्रिज में रख देंगे और रखे रखे फ्रिज में ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो चलिए फटाफट से इसको फ्रिज में रख देते हैं और चलते हैं अपने अगले स्टेप की तरफ। अब हमने यहाँ पर लिए हैं कुछ dryfruits, जैसे किशमिश। किशमिश को थोड़ा मैंने बारीक काट लिया है क्योंकि बड़े साइज़ की होती है ना, थोड़े से काजू, पिस्ता और बादाम सभी को बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। और इन सभी dryfruits को हम एक अलग कटोरी में निकाल लेते हैं। तो ये जो हम बना रहे हैं ये rasmalai के अंदर भरने के लिए फिलिंग बना रहे हैं। तो हमने सभी dryfruits को डाल दिया है और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच milk powder. जो हमने milk powder बचा लिया था ना, उसी में से हम थोड़ा सा milk powder इसमें ऐड कर देंगे। milk powder ऐड करने के दो कारण हैं, एक तो dryfruits में बढ़िया बाइंडिंग बन जाएगी, ऊपर से जो हमारी rasmalai है ना बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनेगी। और इसमें बिल्कुल हम थोड़ा सा दूध डाल देते हैं, एक चौथाई चम्मच, ज़्यादा बिल्कुल मत डालना ताकि थोड़ा सा ये गीला हो जाए और उसमें बढ़िया बाइंडिंग बन जाए। तो आप देख सकते हैं dryfruits में बढ़िया बाइंडिंग बन गई है। अब यहाँ पर मैंने ली है चार bread, तो जितनी आप rasmalai बनाना चाहते हैं उतनी bread ले लीजिएगा। और टेंशन बिल्कुल मत लीजिए कि bread की rasmalai इतनी लाजवाब लगेगी, जिस तरीके से मैं बता रही हूँ ना, इस तरीके से एक बार बना करके देखिए, स्वाद कभी भूल नहीं पाएंगे। तो हम क्या करेंगे, एक bread को लेंगे और उसको बेलन की हेल्प से इस तरह से हल्के हल्के हाथों से चला लेंगे। बहुत ज़्यादा प्रेशर देते हुए मत चलाना, वरना ना क्या होगा, ये एकदम पतली हो जाएगी। हमें इतनी ज़्यादा पतली भी नहीं करना है ये rasmalai जैसी सॉफ्ट ना रहे या इसमें जो हमने रबड़ी बनाई है वो एब्जॉर्ब ही ना हो। तो आप देख सकते हैं मैंने इतना ही इसको बेला है कि हल्का हल्का सा इसमें स्पंज जो है दिख रहा है, पूरी फ्लैट नहीं होनी चाहिए। अब हम क्या करेंगे, मैंने इस तरह से कटर लिया है और अगर आपके पास कटर नहीं है तो इस तरह से आप गिलास ले सकते हो या कोई ढक्कन रखा हो वो ले लीजिए और उससे हम इस तरह से गोल गोल घुमाते हुए इसके गोल जो सर्कल है कट कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से। तो आप देख सकते हैं कितनी फॉर्मी लग रहे हैं ये और बहुत ही स्पॉन्जी लग रहे हैं। तो हमने इसको बहुत ज़्यादा नहीं प्रेस किया था। तो चलिए इसको हम अलग रख लेते हैं और इसी तरह से हम अपनी सारी bread के सर्कल कट कर लेंगे। तो तो एक bread से आप एक rasmalai बना करके तैयार कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर कुछ bread के इस तरह से सर्कल कट कर लिए हैं और ये जो किनारे के साइड्स बचे हुए हैं इनको फेंकिएगा बिल्कुल मत। इससे आप bread पोहा या बहुत सारी रेसिपी, केक वगैरह भी आप बना सकते हो। मैंने ऑलरेडी शेयर की हुई है अपनी चैनल पर, आप मेरी चैनल पर जाकर देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, एक सर्कल उठाएंगे और ये जो हमने dryfruits की फिलिंग बना करके रखी हुई थी तो इस फिलिंग को हम इस तरह से सेंटर में रखेंगे और हल्का सा प्रेस करेंगे। तो बहुत ज़्यादा मत भरना। तो ये जो फिलिंग है बहुत टेस्टी है गाइस, क्योंकि इसमें milk powder भी ऐड है तो बहुत अच्छी लगेगी।
अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमने थोड़ा सा यहाँ पर दूध लिया है तो आप फिंगर की हेल्प से इस तरह से आप लगा सकते हैं, या एक तरीका और भी है, मैं वो भी आपको बता देती हूँ। जो भी आपको बेस्ट लगता है आप कर सकते हैं। आप क्या करिए, एक स्पून से थोड़ा थोड़ा सा मिल्क लेते जाइए और इसके कॉर्नर पर थोड़ा थोड़ा सा इस तरह से लगाते जाइए। आप कॉटन की हेल्प भी ले सकते हैं, जैसा आपको बन जाता है आप उस हिसाब से मिल्क को लगा सकते हैं। तो लीजिए, मैंने मिल्क जो है अच्छे से लगा लिया है। अब हम दूसरा सर्कल लेंगे और इसको हम इस तरह से रखेंगे ऊपर और हल्का सा हम प्रेस कर देंगे और बिल्कुल लाइट हैंड से, बिल्कुल हल्के हाथों से हम इस तरह से घुमाएंगे। जैसे रोटी के लिए हम लोई लेते हैं ना, गोल गोल घुमाते हैं, बस बिल्कुल लाइट हैंड से आपको इसको घुमाते जाना है ताकि ये दोनों लेयर्स जो हैं आपस में ज्वाइंट हो जाएँ। तो ये देखिए कितने बढ़िया तरीके से हमने इसको ज्वाइंट कर लिया है और आप ये लुक देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है। जब आप इस तरह से rasmalai बनाकर किसी को खिलाएंगी तो टेस्ट की गारंटी तो मैं लेती हूँ, और देखने में कितने सुंदर लगेंगे ये आप खुद ही देख लीजिएगा। तो चलिए फटाफट से एक rasmalai और बना लेते हैं। एक लिया सर्कल, थोड़ी सी रखी फिलिंग और इसको अच्छे से प्रेस कर दिया और स्पून से थोड़ा थोड़ा सा मिल्क लेंगे और इसके साइड्स में इस तरह से लगाते जाएंगे चारों तरफ। तो मिल्क हमने लगा लिया है और अब हम लेंगे दूसरा सर्कल और इसके ऊपर रखेंगे और हल्का सा इसको कर देंगे प्रेस और बस इनको इस तरह से घुमाते हुए अच्छे से आपस में ज्वाइंट कर देंगे। लीजिए तैयार है हमारी rasmalai. देखने में बहुत ही टेम्पटिंग लग रही है। तो इस तरह से हम अपनी सारी rasmalai बना करके तैयार कर लेंगे। तो मैंने टोटल छः rasmalai बना करके तैयार कर ली हैं। तो चलिए रबड़ी भी बन गई, rasmalai भी बन गई। अब इनको फटाफट से हम तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक बोल में rasmalai को रख लिया है। तो यहाँ पर एक चीज़ सजेस्ट करना चाहूँगी, आप इस तरह से rasmalai बना करके रख लीजिए और आराम से आप इसको दस दिनों तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी आपको इसको किसी को खिलाना हो या सर्व करना हो तो फटाफट से आप तीन से चार मिनट में अपनी रबड़ी बना करके तैयार करिए और बस इसको ठंडा करके बढ़िया rasmalai सर्व करिए। तो आप रबड़ी देखिए कितनी गाढ़ी हो गई है। इसलिए मैंने उस टाइम पर बोला था कि आपको उस टाइम पर गाढ़ा नहीं करना है, पतला ही रखना है, क्योंकि आप देख सकते हैं बहुत ही थिक हो चुकी है फ्रिज में रखे रखे। तो चलिए इसके ऊपर हम अपनी ठंडी ठंडी रबड़ी डाल देते हैं। तो लीजिए बहुत ही बढ़िया हमारी rasmalai बन करके तैयार हुई है। तो आप देख सकते हैं देखने में कितनी खूबसूरत लग रही है। तो चलिए फटाफट से मैं इसको अलग प्लेट में निकाल करके आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितनी बढ़िया इसका शेप आया है और ये खाने में बहुत टेस्टी है, क्योंकि लास्ट ईयर भी मैंने bread की rasmalai शेयर की थी, बट मैंने उसको बहुत ही सिंपल तरीके से बताया था। इस बार मैंने बहुत ही डिफरेंट तरीके से बताया है। तो बहुत लोगों ने उस rasmalai को बनाया, उनको बहुत अच्छी लगी, बहुत कमेंट्स आए मेरे पास कि रक्षा ये rasmalai तो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो बिलीव मी गाइस, इस बार हमने जिस तरीके से बनाया है आपको उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी ये लगेगी।
तो चलिए फटाफट से हम rasmalai को थोड़ा सा डेकोरेट कर देते हैं ताकि देखने में और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे। तो इसको मैंने पिस्ता और केसर के साथ डेकोरेट कर दिया है और अब हम इसमें थोड़ा सा साइड में दूध और डाल देते हैं, यानी कि जो अपनी रबड़ी है उसको और डाल देते हैं। तो लीजिए फाइनली जो हमारी rasmalai है बन करके बिल्कुल तैयार है। बताइए लग रही है ना देखने में कितनी खूबसूरत, बिल्कुल दूध वाली rasmalai की तरह लग रही है। और ये बिल्कुल मत लाइएगा गाइस कि आप ये bread की बना रहे हैं, एक बार ट्राई तो करिए, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है कि आप ट्राई भी ना कर पाओ। ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। और आपको कैसी लगी खाने के बाद ये मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। देखिएगा आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएंगे कि रक्षा ये तो बहुत टेस्टी है। तो चलिए फटाफट से मैं इसको आपको कट करके दिखाती हूँ। तो देखिए कितनी सॉफ्ट हमारी rasmalai बनी है। तो वाह, बहुत बहुत टेस्टी है गाइस, ज़रूर ट्राई करिएगा। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आपको आज का मेरा ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं अपने अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।